Hello friends, RSS teaching centre में आपका स्वागत है। आज हम Bihar Daroga का नौवां वीडियो स्टार्ट करेंगे। इससे पहले हम आठ वीडियो स्टार्ट कर चुके हैं। यदि आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। तो आज हम नौवां वीडियो स्टार्ट करेंगे और हाँ, ध्यान दीजिएगा कि Bihar Daroga का न्यू वैकेंसी जल्द ही आने वाला है, इसलिए अभी से लग जाइए कि ताकि आपको कहीं दिक्कत ना हो। और इसमें जोर तोड़ों से लग जाइए ताकि जैसे जैसे टाइम बढ़ते जाएगा कंपटीशन का जो लेवल है थोड़ा सा पिछले की अपेक्षा अप होता जाएगा, इसलिए अभी से लग जाइए Bihar Daroga की तैयारी के लिए। तो चलते हैं आज फर्स्ट यानी कि फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन में क्या कर रहा है, फर्स्ट नंबर क्वेश्चन में कर रहा है कि निम्नलिखित में कौन कृषि उत्पादक पर न्यूनतम समर्थक मूल्य का निर्धारण करता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सी ए सी पी के द्वारा, सी ए सी पी के द्वारा। बात करते हैं देखिए कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट की, तो कृषि उत्पादक का जो न्यूनतम समर्थक मूल्य यानी कि खरीद मूल्य आदि का जो निर्धारण कृषि लागत एवं मूल्य आयोग यानी कि सी ए सी ए सी पी करता है। और मूल्य कृषि मूल्य आयोग का जो गठन किया गया था उन्नीस सौ पैंसठ में किया गया था तथा लेकिन इसका जो नाम चेंज कर दिया गया, बदल दिया गया था, उन्नीस सौ पचासी में बदल दिया गया था। बदल कर क्या कर दिया गया था, तो यानी कि बदल कर कृषि लागत एवं मूल्य आयोग यानी कि सी ए सी पी यानी कि किया गया था। और बात करते हैं इसका मुख्यालय की, तो इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि भारत में दूध की उत्पादकता को बढ़ाने में यानी कि भारत में दूध की उत्पादकता को बढ़ाने के उद्देश्य से ऑपरेशन फ्लड की शुरुआत किस वर्ष की गई। तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, उन्नीस सौ सत्तर में। यानी कि ऑपरेशन फ्लड का संबंध दूध उत्पादन से है और यानी कि कह सकते हैं क्या कि ऑपरेशन फ्लड के जनक के रूप में वर्गीज कुरियन को यानी कि जाना जाता है, वर्गीज कुरियन को जाना जाता है। और इसमें जो ब्लड कह सकते हैं कि ऑपरेशन फ्लड जो लाने का जो मेन उद्देश्य है यानी कि दूध के उत्पादन में वृद्धि करना। और दूध के पीएच मान की बात करेंगे तो सिक्स पॉइंट फाइव होता है और दूध में लैक्टिक अम्ल होता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि भारतीय जीएसटी मॉडल किस देश के उपभोग वैट मॉडल पर आधारित है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, कनाडा।
इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर से कनाडा हो जाएगा। हम विश्व में सर्वप्रथम जीएसटी की बात करेंगे तो जीएसटी को सबसे पहले फ्रांस में उन्नीस सौ चौवन में लागू किया गया था, लेकिन भारत में जीएसटी 1 जुलाई 2017 में लागू किया गया था। और जो भारतीय जीएसटी मॉडल, जो भारतीय जीएसटी मॉडल है वो कनाडा देश के मॉडल से प्रेरित है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, कनाडा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से मुद्रा के किस रूप को संकीर्ण मुद्रा कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, एम वन को संकीर्ण मुद्रा कहा जाता है। एम वन मुद्रा को तरलता सबसे अधिक होती है और निवेश में इसकी जो भूमिका यानी कि नहीं के बराबर होता है। इसी कारण क्या होता है कि इसको हम एम वन मुद्रा को संकीर्ण मुद्रा कहा जाता है, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि सेठ निम्न में से किस देश के स्टॉक एक्सचेंज का नाम है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, थाईलैंड हो जाएगा। यानी कि कह सकते हैं सेठ है ना, जो स्टॉक एक्सचेंज है किस देश का, तो थाईलैंड का स्टॉक एक्सचेंज है। तो हम कुछ कुछ देश के स्टॉक एक्सचेंज की बात करेंगे, जैसे तेन है तो ताइवान का स्टॉक एक्सचेंज है, जैसे निक्की है तो टोक्यो का है, मिंटेल है तो इटली का है। तो इस प्रकार सभी स्टॉक एक्सचेंज है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है ना कि भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण कब किया था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर। स्मॉल डेट जरूर याद रखिएगा, 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर को राजस्थान के पोखरण में किया था, राजस्थान के पोखरण में किया था। लेकिन किया था उस समय 12 किलो टन क्षमता वाले इस बम में यानी किसका प्रयोग किया गया था पूछेगा तो प्लाट यानी कि प्लूटोनियम का प्रयोग किया गया था, है ना, प्लांटोनियम का प्रयोग किया गया था, ठीक है। लेकिन पूछता है कहाँ, तो राजस्थान के पोखरण में किया गया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि विश्व वानिकी दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, 21 मार्च को विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है। विश्व जल दिवस की बात करेंगे तो 22 मार्च, बिहार दिवस की बात करेंगे तो 22 मार्च, पृथ्वी दिवस की बात करेंगे तो 22 अप्रैल, पर्यावरण विश्व पर्यावरण की बात करेंगे तो 5 जून, इस तरह से मनाया जाता है। 2 फरवरी की बात करेंगे तो आर्द्रभूमि दिवस यानी वेटलैंड्स डे मनाया जाता है। और 1 अक्टूबर तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो कह रहा है कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, छत्तीसगढ़ में हो जाएगा। कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में स्थित है। यह जो है हिरण के संरक्षण से संबंधित है, यानी कि हिरण को इसमें संरक्षित किया जाता है। और छत्तीसगढ़ के राष्ट्रीय उद्यानों में इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान प्रमुख है, जो बाघ के लिए यानी कि संरक्षण प्राप्त है। तो छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ की बात की है तो छत्तीसगढ़ में यानी कि इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान है, पूछेगा कहाँ है तो छत्तीसगढ़ में है। और क्वेश्चन पूछेगा छत्तीसगढ़ किस राज्य से टूटा, तो आप क्या बोलिएगा, तो बोलिएगा मध्य प्रदेश से। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि निम्न में से कौन संकट पात्र यानी कि जातियाँ के उदाहरण नहीं है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, डोडो पंछी। डोडो पंछी है, जैसे मैं कुछ की हम बात करते हैं, जैसे मैं कस्तूरी मृग, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, बाघ आदि जो संकटपन्न यानी कि जातियाँ के उदाहरण हैं, जबकि डोडो क्या है, डोडो पंछी, डायनासोर आदि विलुप्त प्रजातियों के उदाहरण हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा डोडो पंछी, डोडो पंछी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करेंगे तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ स्थित है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, नैरोबी हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय नैरोबी में है, जबकि इसकी जो स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है निम्नलिखित में कौन जैन धर्म के बाईसवें तीर्थंकर थे, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अरिष्टनेमी हो जाएगा। यानी कि जैन धर्म के बाईसवें तीर्थंकर अरिष्टनेमी को कहा जाता है। और तेईसवां की बात करेंगे तो पारसनाथ को कहा जाता है। और ऋषभदेव और ऋषभदेव और अरिष्टनेमी दो ऐसे तीर्थकर हैं जिनका उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। क्वेश्चन पूछता है कि कौन ऐसे दो तीर्थकर हैं जिनका उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है, तो हम कहेंगे कि ऋषभदेव और अरिष्टनेमी, यानी कि एक पहला और एक बाईसवां, जो इनका जो उल्लेख मिलता है ऋग्वेद में मिलता है। और जैन धर्म के जो पहले तीर्थकर थे ऋषभदेव थे, और अंतिम तीर्थकर की बात करेंगे तो महावीर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि अशोक ने बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार श्रीलंका में भी किया था, इसका यानी कि प्रमाण किस साहित्य से प्राप्त होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी कि ए और बी दोनों हो जाएगा, यानी कि दीपवंश और महावंश दोनों से प्राप्त होता है, यानी कि दीपवंश और महावंश दोनों से प्राप्त होता है। और बात करते हैं कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट की, तो अशोक ने बौद्ध धर्म प्रचार के लिए यानी कि महेंद्र महेंद्र तथा यानी कि संघमित्रा को श्रीलंका यानी कि भेजा था। दोनों भाई बहन था, महेंद्र और संघमित्रा। तो इसको कहाँ भेजा था? श्रीलंका भेजा था। और इसी बात का प्रमाण दीपवंश तथा महावंश दोनों से प्राप्त हुआ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि धनवंतरी तथा कालिदास निम्न में से किसके दरबार में रहते थे? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में। हम बात करते हैं चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में गुप्त साम्राज्य अपने उत्कर्ष पर था, अपने उत्कर्ष पर था और इनके दरबार में नवरत्न रहते थे, जिनमें धन्वंतरी कालिदास प्रमुख है। और चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में ही बौद्ध यात्री कौन आया था? फाहियान आया था भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि किस साहित्यकार ने बहादुर शाह को शाह बेखबर यानी कि कहकर पुकारा था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, खफी खां। किसने पुकारा था? खफी खां ने बहादुर शाह को शाह यानी कि शाह बेखबर कहा था। किसने कहा था? तो खफी खां ने कहा था। हम कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट की बात करेंगे तो इतिहासकार खफी खां ने बहादुर शाह को यानी कि शाह खबर के नाम से पुकारा था और बहादुर शाह प्रथम यानी कि पैंसठ वर्ष की आयु में मुगल सम्राट बना था तथा अपने मराठों और राजपूतों के प्रति मैत्रीपूर्ण नीति अपनाई थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा? नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा? नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या रहा है कि चौसा का युद्ध कब हुआ था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि छब्बीस जून पंद्रह सौ उनचालीस। चौसा का जो युद्ध हुआ था छब्बीस जून पंद्रह सौ उनचालीस में हुमायूं और शेरशाह के मध्य हुआ था। इस युद्ध में हुमायूं को पराजित हुआ था और इस युद्ध को जीतने के बाद शेर खां ने शेरशाह की उपाधि लिया था। यानी कि कह सकते हैं कि चौसा के युद्ध में हुमायूं की हार हो गया था और शेरशाह जीत गए थे। इसी के बाद शेरशाह ने शेर खां की उपाधि धारण किया था। क्वेश्चन पूछेगा शेरशाह ने शेर खां यानी कि शेर खां की उपाधि किस युद्ध में लिया, तो कहिएगा चौसा के युद्ध में, यानी कि चौसा युद्ध जीते उसके बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा? नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है?
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि बंगाली भाषा में प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र निम्न में कौन था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, दिग्दर्शन हो जाएगा। कौन हो जाएगा? दिग्दर्शन। पूरी तरह बंगाली भाषा में प्रकाशित होने वाला यानी कि पहला समाचार पत्र दिग्दर्शन था और उदंड मार्तंड हिंदी में प्रकाशित होने वाला पहला अखबार था जो 1826 में प्रकाशित हुआ था। क्वेश्चन कहेगा बंगाली भाषा में प्रकाशित होने वाला था दिग्दर्शन, लेकिन क्वेश्चन यदि कह दे कि हिंदी भाषा में प्रकाशित होने वाला पहला अखबार तो उदंत मार्तंड जो हिंदी भाषा में 1826 में हुआ था, लेकिन बंगाली में दिग्दर्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है ना कि रैले कमीशन का गठन किस वायसराय के शासन यानी कि कार्यकाल में के दौरान हुआ था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, लॉर्ड कर्जन। लॉर्ड कर्जन की बात करेंगे तो भारत भारत में शिक्षा संबंधित विकास के लिए रैले कमीशन का गठन 1902 में लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में किया गया था और रैले की अध्यक्षता में ही विश्वविद्यालय आयोग की भी स्थापना किया गया था और बंगाल विभाजन भी लॉर्ड कर्जन के ही समय में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्राई ब्रोकन विंग पुस्तक के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सरोजिनी नायडू। सरोजिनी नायडू की बात करेंगे तो सरोजिनी नायडू भारत की प्रथम यानी कि प्रथम महिला राज्यपाल थी और इनके द्वारा लिखे गए पुस्तक में यानी कि सॉन्ग ऑफ इंडिया प्रमुख है। और बात करते हैं सरोजिनी नायडू की तो भारत भारत के प्रथम यानी कि भारतीय महिला भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो अध्यक्षता के थे 1925 के कानपुर अधिवेशन में यानी कि अध्यक्षता की थी। भारतीय महिला कहेगा तो सरोजिनी नायडू, लेकिन सिर्फ महिला लगाएगा तो एनी बेसेंट 1917 के कोलकाता अधिवेशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि अहमदाबाद मिल मजदूर के बाद मिल मालिकों के द्वारा कितने प्रतिशत बोनस देना यानी कि बोनस देना स्वीकार किया गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, 25% हो जाएगा। कितना प्रतिशत? 25% हो जाएगा। अहमदाबाद मिल मजदूर हड़ताल 1918 में मिल मजदूर और मिल मालिक के बीच क्या हुआ, यानी कि हड़प हो गया, झड़प हो गया, जिसमें किसके चलते हुआ था? तो बस कुछ नहीं था, प्लेग बोनस विवाद को लेकर था। इस हड़ताल में गांधी जी की भूमिका यानी कि सराहनीय रहा। इनके द्वारा यानी कि अनशन के बाद मिल मालिकों ने क्या किया, 35% बोनस देना स्वीकार किया, लेकिन और सभी का मांग था कि हमको 50% बोनस चाहिए और, और जो शुरू मिल रहा था कम मिल रहा था, लेकिन 50% तो नहीं हुआ, लेकिन लास्ट में कितना स्वीकार किया गया, ट्वेंटी यानी कि पैंतीस परसेंट होना चाहिए। इसका जो सही आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा, ठीक है, पैंतीस परसेंट हो जाएगा। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी पैंतीस परसेंट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में इंडियन सोसाइटी संगठन की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, आनंद मोहन बोस के द्वारा। आनंद मोहन बोस के द्वारा इंडियन सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में आनंद मोहन बोस के द्वारा किया गया था और इसके कुछ प्रमुख संगठन और इनके संस, यानी कि संस्थापक हैं, उनमें से कुछ की बात करेंगे तो जैसे में इंडिया एसोसिएशन तो Surendra Nath Banerjee, servant of India society Gopal Krishna Gokhale और land holder society Dwarkanath Tagore और ईस्ट इंडिया एसोसिएशन दादा भाई नौरोजी, इस प्रकार से संस्थापक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्नलिखित में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन गांव में संपन्न हुआ था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। पचासवां जो अधिवेशन हुआ था गांव में उन्नीस सौ सैंतीस का जो फैजपुर अधिवेशन था, उन्नीस सौ सैंतीस का जो फैजपुर अधिवेशन था यही गांव में यानी कि संपन्न हुआ था और इसका जो अध्यक्षता किए थे जेल नेहरू किए थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में करा किस संधि के द्वारा तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध समाप्त किया गया? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, श्रीरंगपट्टनम की संधि के द्वारा, श्रीरंगपट्टनम की संधि के द्वारा समाप्त किया गया। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध की बात करेंगे तो सत्रह सौ नब्बे से बानवे तक चला था। इस युद्ध में टीपू की हार हुई और इसे श्रीरंगपट्टनम की संधि के द्वारा समाप्त किया गया था। और इस समय भारत के जो गवर्नर जनरल थे लॉर्ड कॉर्नवालिस थे। कौन थे? लॉर्ड कॉर्नवालिस थे। तो आंग्ल यानी कि आंग्ल मैसूर युद्ध की बात करेंगे तो ये चार युद्ध हुआ था। कितने युद्ध हुआ था? चार युद्ध हुआ था। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, जो पहला जो आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर और दूसरा जो हुआ था अस्सी से चौरासी हुआ था और तीसरा की बात करेंगे तो सत्रह सौ नब्बे से बानवे और चौथा की बात करेंगे तो सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ था। यानी कि चार आंग्ल यानी कि मैसूर युद्ध हुआ था। और पहला जो किस संधि के तहत समाप्त किया गया क्वेश्चन पूछेगा तो मद्रास के संधि के द्वारा, और दूसरा जो हुआ था मंगलौर संधि के द्वारा समाप्त किया गया था और तीसरा श्रीरंगपट्टनम के संधि के द्वारा समाप्त किया गया था। क्वेश्चन पूछता तो याद रखना ऐसे कीजिए कि माँ माँ श्री, माँ से प्रथम माँ से मद्रास, दूसरा माँ से मंगलौर और तीसरा श्री से श्रीरंगपट्टनम। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि किस वर्ष जजिया कर को पुनः लागू किया गया, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सोलह सौ उनासी में। सोलह सौ उनासी में प्रथम जजिया कर, तो आप जानबे करते हैं सबसे पहले जो जजिया कर मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद बिन कासिम गैर मुस्लिमों पर लगाया था, लेकिन उसके बाद जो जजिया कर उसी प्रकार से चलता आया, कोई शासक समाप्त किया फिर दोबारा लगाया। जैसे में हम अकबर की बात करेंगे तो जजिया कर सोलह यानी कि पंद्रह सौ चौंसठ में समाप्त किया था, परंतु फिर सोलह सौ उनासी में औरंगजेब ने पुनः लागू किया और औरंगजेब को जिंदा पीर के नाम से जाना जाता है, या तो शाही दरवेश भी कहा जाता है औरंगजेब को। नेक्स्ट क्वेश्चन की आप बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे और एक जजिया के कर से बोलता है कि, कि यानी कि ब्राह्मणों पर जजिया कर किसने लगाया, तो फिरोज शाह तुगलक था जो ब्राह्मण पर जजिया कर लगाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, करा कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व इलाहाबाद से किसके द्वारा किया गया था, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा option number B Liaquat Ali. अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेतृत्व के बारे में बोले तो इलाहाबाद से लियाकत अली किए थे और जबकि दमन करने में अंग्रेज कर्नल नील थे। जबकि अब बात करें पटना से तो पीर अली, असम से मनी राम दत्ता, तो इस प्रकार से और बहुत सारे जगह से लड़े थे, जैसे में हो गए यानी कि इलाहा इलाहाबाद से तो हो गया, और जैसे मैं झांसी से रानी लक्ष्मीबाई, दिल्ली से खान बहादुर खान, उसके बाद और विभिन्न जगह से अलग अलग, जैसे मैं कानपुर से नाना साहब थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन के क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड के बाद किसने नाइट की उपाधि को वापस कर दिया था, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, रविन्द्रनाथ टैगोर, रविन्द्रनाथ टैगोर हो जाएगा। अब बात करते हैं जालियांवाला हत्याकांड तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को अमृतसर जालियांवाला बाग नामक स्थान पर हुआ था। इस समय हत्याकांड में लगभग एक हज़ार लोग मारे गए हैं, जिसके हाथ में रविन्द्रनाथ टैगोर नाइटहुड की उपाधि क्या की लौटा दी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, प्रथम विश्व हॉकी का आयोजन किस वर्ष किया गया था, तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा उन्नीस सौ इकहत्तर। उन्नीस सौ इकहत्तर में किया गया था। प्रथम विश्व हॉकी का आयोजन उन्नीस सौ इकहत्तर में स्पेन में आयोजित किया गया था, जिसमें पाकिस्तान ने स्पेन को एक जीरो से हराकर जीत हासिल किया था, है ना। क्वेश्चन पूछेगा कि उन्नीस सौ इकहत्तर में प्रथम विश्व हॉकी का आयोजन जो उन्नीस सौ इकहत्तर में स्पेन में आयोजित हुआ था, जिसमें पाकिस्तान ने किसको हराया था, तो पाकिस्तान ने स्पेन को एक जीरो से हराकर जीत हासिल किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि संयुक्त राष्ट्र के प्रथम महासचिव ट्रिगवेली का संबंध किस देश से है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा नॉर्वे। और नॉर्वे की बात करेंगे तो देखिए अम्ल वर्षा सबसे ज़्यादा नॉर्वे में होता है। और देखिए प्रथम महासचिव ट्रिगवेली की बात करेंगे तो इसका जो शासनकाल था वो, इनका जो शासनकाल था उन्नीस सौ छियालीस से उन्नीस सौ बावन तक रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो प्रसिद्ध अभिनेत्री वैजयंती माला का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो इनका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, भरतनाट्यम। और यानी कि भारत में जो नाट्य शास्त्र जो नृत्य है इसके प्रमुख कलाकार और हैं, जैसे में हो गए यामिनी कृष्णमूर्ति, लीला सैमसन हो गए, ये सब जो है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है जी? क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्न यानी कि निम्नलिखित में से किसका मिलान सही नहीं है? तो महात्मा गांधी राजघाट ये तो सही है, ज्ञानी जैल सिंह एकता स्थल ये भी सही है, मोरारजी देसाई अभय घाट ये भी सही है, चैत्रा जो भूमि है शंकर दयाल शर्मा ये गलत है, चैत्रा भूमि बी आर अंबेडकर का है। और बात करेंगे शंकर दयाल शर्मा के तो एक कर्म भूमि है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कि मिलान नहीं सही है, चैत्रा भूमि बी आर अंबेडकर शंकर दयाल शर्मा का जो है कर्म भूमि। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि भारत में मंगलयान का सफल परीक्षण किस लॉन्च वाहन के द्वारा किया गया था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, P S L V X L C twenty five से किया गया था। मंगलयान प्रक्षेपण 2013 ईस्वी में पी एस एल वी यानी कि X L C twenty five के द्वारा किया गया था, इसे इसरो के द्वारा ही प्रक्षेपित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि अधिकतम जैव विविधता वाला देश प्रदेश यानी कि विविधता वाला प्रदेश निम्नलिखित में से किस प्रकार का होता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उष्ण कटिबंधीय हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उष्ण कटिबंधीय। उष्ण कटिबंधीय कठोर लकड़ी वन में विषुवतीय वर्षा वन एवं मानसूनी वन प्रदेश सम्मिलित है। विषुवतीय वन वर्षा में भारी वर्षा और उच्च तापमान की दशा में क्या होता है, यानी कि संघनन ऊंचे एवं विशाल सर्वाधिक महत्वपूर्ण जैव विविधता संप्रदाय पाई जाती है इस प्रकार से। लेकिन क्वेश्चन हो सकता है पूछ दे इस तरह का। नेक्स्ट क्वेश्चन की आप बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, कर रहा है कि ग्रीन हाउस प्रभाव का अर्थ क्या है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, यानी कि वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड के कारण सौर सौर ऊर्जा का यानी कि विपासन है ना, तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत नहीं है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, परमाणु ऊर्जा परंपरागत ऊर्जा का स्रोत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन करा है देशों के विभिन्न समूहों के साथ अरुणाचल प्रदेश की सीमाएं लगती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश की सीमा भूटान, चीन, म्यांमार से लगते हैं।
और भारत में सबसे ज़्यादा जो सीमा लगता है बांग्लादेश से चालीस सौ छियानवे, चालीस छियानवे किलोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, करा निम्नलिखित में भारत का प्रमुख जलयान निर्माण केंद्र कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कोचिन हो जाएगा। कोचिन केरल शिपयार्ड फरवरी उन्नीस सौ पैंसठ में जापान के सहयोग से स्थापित किया गया था और कोचिन का जो पोत निर्माण है देश का सबसे बड़ा पोत निर्माण है कोचिन। कोचिन कहाँ पड़ता है? तो केरल में पड़ता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है, कर रहा है कि छिबरो बन यानी कि पनबिजली परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, घाघरा नदी, यानी कि घाघरा नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, जो घाघरा नदी जो यानी कि घाघरा नदी पड़ती है उत्तर प्रदेश में पड़ती है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि कपास के उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान विश्व में है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, द्वितीय है। कपास उत्पादन में भारत का स्थान दूसरा है, जबकि पहला स्थान की बात करेंगे तो चीन में हो जाएगा। भारत में विश्व के कुल कपास का लगभग 16% उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है क्या कि भारत में सीमा सड़क संगठन की स्थापना किस वर्ष किया गया? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उन्नीस सौ बासठ में किया गया। बी आर ओ की स्थापना उन्नीस सौ बासठ में किया गया। और इसका जो उद्देश्य होता है सीमावर्ती क्षेत्रों में सड़क का निर्माण को बढ़ावा देना, इसका मेन उद्देश्य होता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि शिपकिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश में हो जाएगा। और बात करते हैं हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश के जो अभी मुख्यमंत्री है कौन है? तो हिमाचल प्रदेश के जो अभी मुख्यमंत्री है जयराम ठाकुर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा नेपाल हिमालय का विस्तार किन दो नदियों के यानी कि बीच तक है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, काली से तीस्ता हो जाएगा नेपाल हिमालय। सबसे पहले हम बात करेंगे तो सबसे पहले जो होता है और नेपाल हिमालय की बात करेंगे तो इसके जो कुल लंबाई है 800 किलोमीटर है, जो अन्नपूर्णा गोसाईनाथ धौलागिरी पर्वत श्रेणी के क्षेत्रों में पाया जाता है। हम बात करेंगे सबसे पहले जो होता है पंजाब हिमालय होता है, पंजाब हिमालय सिंधु सतलज, उसके बाद कुमायूं हिमालय होता है, तो कुमायूं हिमालय होता है, सतलज काली होता है। उसके बाद नेपाल हिमालय होता है, काली तीस्ता होता है। उसके बाद असम हिमालय होता है, तीस्ता और दिहांग होता है। इस प्रकार से बांटा हुआ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि भारतीय संविधान के संवैधानिक उपचारों के जो अधिकार, भारतीय संविधान की आत्मा और हृदय किसने कहा था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ऑप्शन तो नहीं दिया हुआ है, बी आर अंबेडकर को कहा जाता है और क्या। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया, नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है पंचायत चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जा सकता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, राज्य सरकार द्वारा। कि पंचायत के चुनाव से संबंधित सभी विषयों पर कानून बनाने का जो अधिकार है राज्य विधानमंडल का होता है। पंचायतों के चुनाव का निर्णय राज्य सरकार द्वारा लिया जाता है तथा राज्य चुनाव आयोग राज्य में चुना यानी कि चुनाव करवाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में करा कि आर्थिक नियोजन किस विषय यानी किस सूची का विषय है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, समवर्ती सूची। कि आर्थिक नियोजन समवर्ती सूची का विषय है। समवर्ती सूची का मतलब हुआ कि इस पर जो कानून बनाएगा राज्य और केंद्र दोनों मिलकर बनाएगा। समवर्ती सूची में कुछ और विषय हैं, जैसे में शिक्षा हो गया, वन हो गया, इस ये सब सब समवर्ती सूची में है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि अशोक मेहता कमेटी किसने पंचायती राज कार्य यानी कि कार्य प्रणाली का पुनरीक्षण किया और किस व्यवस्था की संस्तुति की? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, द्विस्तरीय हो जाएगा। अशोक मेहता की बात करेंगे तो उन्नीस सौ सतहत्तर में पंचायती राज व्यवस्था द्विस्तरीय प्रणाली की संस्तुति किया था, जबकि बलवंत राय मेहता की बात करेंगे तो उन्नीस सौ सत्तावन में त्रिस्तरीय किए थे वो। और <clears throat> next question की हम बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि भारत में न्यायिक पुनरीक्षण की संकल्पना किस देश के संविधान से लिया गया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, अमेरिका के संविधान से। और महाभियोग भी अमेरिका के ही संविधान से लिया गया है, मौलिक अधिकार और यानी कि राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लिया गया अमेरिका के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि संविधान के किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पांचवी में है। यानी कि संविधान के पांचवीं अनुसूची में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रक संबंधित जो उपबंध है, जैसे में हो असम हो गया, मेघालय हो गया, त्रिपुरा हो गया, मिजोरम हो गया, इस सब राज्य के जो जनजातीय क्षेत्र के प्रशासन के बारे में जो जानकारी है जब कह देगा असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम तो छठी हो जाएगा, लेकिन क्वेश्चन में कहेगा कि संविधान के किस अनुसूची में राज्यों के अनुसूचित क्षेत्रों का प्रशासन नियंत्रण यानी कि विशेष उपबंध है, तो सब यानी कि पांचवी में हो जाएगा। अनुसूचित जाति क्षेत्रों के कहेगा तो, लेकिन जनजाति के कहेगा जिसमें असम, मेघालय, त्रिपुरा की और मिजोरम की बात कहेगा तो छठी में हो जाएगा। अनुसूचित जाति एक होता है और एक अनुसूचित जनजाति होता है, तो अनुसूचित क्षेत्र बोलेगा तो अनुसूचित क्षेत्र पांचवी में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेश के लिए कितने सीट आरक्षित है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बीस। यानी कि लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों के लिए बीस सीट आरक्षित है, जो शेष पाँच सौ तीस सदस्यों तथा निर्वाचन राज्यों के निर्वाचन क्षेत्र से होगा। टोटल आप जोड़िएगा तो पाँच सौ कितना हो जाएगा, पाँच सौ पचास हो जाएगा। और वही दो गो जो होता है राष्ट्रपति एंग्लो इंडियन नियुक्त करते थे, तो अभी तो वो भी समाप्त कर दिए हैं एंग्लो इंडियन को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि बंधुआ मजदूर अधिनियम को संसद ने किस वर्ष पारित किया था, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उन्नीस सौ छिहत्तर में हो जाएगा। यानी कि बंधुआ मजदूर अधिनियम संसद ने उन्नीस सौ छिहत्तर में पारित किया था, जिसका जो उद्देश्य है मजदूर श्रमिकों मुक्त में पुनर्वास की व्यवस्था करवाना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन करा है कि निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है, तो इसका जो सही आंसर कौन सुमेलित नहीं है, तो देखिए भाग दो में नागरिकता सही है, भाग तीन में मौलिक कर्तव्य गलत है, भाग तीन में मौलिक अधिकार है, भाग चार में राज्य के यानी कि नीति निर्देशक सही है और पंद्रह में निर्वाचन भी सही है, तो गलत ये है। यानी कि मौलिक अधिकार जो है भाग तीन में मौलिक अधिकार है, जबकि मौलिक कर्तव्य दिया हुआ है, मौलिक कर्तव्य चार के कम में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि वर्ष में लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए जाना अनिवार्य है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, वर्ष में दो बार। अनुच्छेद पचासी के एक के अनुसार लोकसभा के जो एक सत्र के अंतिम बैठक तथा आगामी बैठक के बीच छः माह का जो अंत कहे मतलब छः माह से अधिक अंतर नहीं होना चाहिए, और अर्थात कम से कम यानी कि दो बार क्या करेगा सत्र को बुलाना अनिवार्य होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए उच्च न्यायालय कौन सा रेट जारी करता है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बंदी प्रत्यक्षीकरण हो जाएगा। संविधान के अनुच्छेद 226 के अनुसार उच्च न्यायालय व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए बंदी प्रत्यक्षीकरण रेट जारी करता है, और बंदी प्रत्यक्षीकरण का जो अर्थ होता है कि व्यक्ति को सशरीर प्रस्तुत करो।
नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि संपत्ति के अधिकार को किस वर्ष मौलिक अधिकार से हटाया गया था, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा उन्नीस सौ अठहत्तर में। चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटाया गया तथा कानूनी अधिकार दर्जा दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि ये रिवर सूत्रा पुस्तक के लेखक कौन है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, गीता मेहता हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल को किस वर्ष शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उन्नीस सौ सतहत्तर हो जाएगा। एमनेस्टी इंटरनेशनल का जो गठन किया गया था उन्नीस सौ इकसठ में किया गया था और इसका जो मुख्यालय है लंदन में है और इसे उन्नीस सौ सतहत्तर में शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। क्वेश्चन पूछता है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल को कब शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, N E N I A C ENIAC क्या था, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह एक इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने मेजर ध्यानचंद यानी कि ध्यानचंद स्टेडियम योजना की शुरुआत की, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि बीसीसीआई ने खेल इतिहास में पहली बार किस ट्रॉफी के 2020 या 21 के सत्र को रद्द करने का फैसला किया है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, रणजी ट्रॉफी को रद्द करने की घोषणा किया था। और रणजी ट्रॉफी का जो खेल का जो पहली बार आयोजन किया गया था उन्नीस सौ चौंतीस पैंतीस में इसका जो आयोजन किया गया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि हाल ही में किस राज्य की यानी कि किस राज्य ने विधानसभा चुनाव में मतदान प्रतिशत को बढ़ाने हेतु वोटबंदी अभियान की शुरुआत की, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा केरल। केरल राज्य सरकार ने अपने विधानसभा चुनाव के सुधार हेतु मतदाता प्रतिशत बढ़ाने हेतु वोटबंदी अभियान की शुरुआत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, किस भारतीय मुक्केबाज को ए आई बी ए की चैंपियंस एंड वेटरन्स समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मैरी कॉम हो जाएगा। कौन हो जाएगा? मैरी कॉम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है कि 10 लाख से कम आबादी वाले शहरों में एज ऑफ लिविंग 2020 की सूची में कौन सा पहले स्थान पर रहा, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक शिमला हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि हाल ही में किस देश ने बहुराष्ट्रीय अभ्यास डेजर्ट फ्लैग का मेजबानी किया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यूएई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा रॉबर्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है रॉबर्ट इरविन ने यानी कि वर्ल्ड यानी कि wide life wild life photographer of the year 2020 का जो पुरस्कार जीता उनकी तस्वीर का शीर्षक क्या था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, जो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि क्या कह सकते हैं, बुश फायर कह सकते हैं। क्या कहिएगा, बुश फायर कहिएगा। यानी कि रॉबर्ट इरविन ने बुश फायर नामक इमेज के लिए क्या दिया गया, world wide photographer of the year का पुरस्कार 2020 यही जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि तिस्मा बिहारी पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, मोहन कृष्ण बोहरा को सम्मानित किया गया, ठीक है, और उनके पुस्तक तस्लीमा संघर्ष और साहित्य के लिए मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट चर्चित पुस्तक वहाना मास्टर क्लास के लेखक कौन है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अल्फ्रेडो कोवेली हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या रहा, थोड़ा सा क्वेश्चन ही दिख नहीं रहा। हाल ही में श्री तुलसीपति कुटुंब राव का निधन हो गया है, इनका संबंध किस क्षेत्र से है? तो इनका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, तमिल पत्रकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, किस राज्य सरकार ने पानी और मिट्टी के लिए यानी कि टेस्टिंग करने के लिए कृषि संजीवनी वैन की शुरुआत किया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कर्नाटक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, दावोस संवाद 2021 का जो आयोजन किस संस्था द्वारा किया गया? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, विश्व आर्थिक मंच के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, कराए आर्थिक समीक्षा 2020-21 से संबंधित तथ्य पर विचार करें तो इसका जो उपयुक्त में सत्य कथन कौन होगा? तो इसका जो उपयुक्त में सत्य कथन बी हो जाएगा, केवल दो, यानी कि राजकोषीय धारा तीन दशमलव यानी कि तीन दशमलव फाइव प्रतिशत रहा, दो हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन ने क्या करा, करा आरबीआई ने मार्च 2021 में किस बैंक पर दो करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया? इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एसबीआई पर लगाया था। एसबीआई की बात करेंगे तो एसबीआई के जो स्थापना किया गया था यंग हिल्टन आयोग के सिफारिश पर किया गया था। और एसबीआई की स्थापना 1935 में, सॉरी आरबीआई, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, यंग हिल्टन आयोग जो किया गया था ना, आरबीआई की स्थापना किया गया था। एसबीआई के जो स्थापना किया गया था ये दूसरा है, ठीक है ना, मिस्टेक हो गया थोड़ा सा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, कभी कभी मिस्टेक हो जाता है लेकिन ध्यान पड़ गया। हाल ही में किसे दुनिया का सबसे प्रदूषित राजधानी घोषित किया गया है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, नई दिल्ली हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि हाल ही में किस राज्य के फल उत्पादन को बढ़ावा इनके बढ़ाने के लिए फ्रेश फूड मेक मूवमेंट शुरुआत की है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, महाराष्ट्र हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है महिलाओं के सुरक्षा हेतु किस राज्य सरकार ने यानी कि अभयम ऐप लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, आंध्र प्रदेश हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2021 का थीम क्या है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। थोड़ा सा क्वेश्चन मिस्टेक हो गया है, थोड़ा सा धुंधला दिख रहा है, यानी कि women leadership and equal future in COVID nineteen world, ये हो जाएगा। अच्छा, नेक्स्ट सेट से थोड़ा सही ढंग से पीडीएफ को हम अपलोड करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है, हाल ही में दुनिया के सबसे पुरानी जानवर का जीवाश्म किस राज्य में से प्राप्त हुआ है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है पीडीएफ में, धुंधला दिख रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन 2020 में यानी कि 2020 में एफडीआई का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता देश कौन बना? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर 20 की बात बोल रहा है, ध्यान दीजिएगा, तो इसमें चीन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि अवार्ड यानी कि पद्म अवार्ड 2021 के तहत कितने लोगों को पद्मश्री देने की घोषणा किया है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। 2021 की बात हो रहा है 102 के। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है प्रतिवर्ष वर्ल्ड स्लीप डे कब मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, 19 मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, निम्न में से किस पर ध्वनि का तारतम्य निर्भर करता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, आवृत्ति हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है, सूर्य के चारों ओर घूमने वाले पृथ्वी के लिए कौन सा बल जिम्मेवार है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, गुरुत्वाकर्षण बल। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन करा है जब कोई वस्तु पृथ्वी से चंद्रमा पर स्थानांतरित किया जाता है तो द्रव्यमान पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, द्रव्यमान में चेंजिंग नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है, नेक्स्ट क्वेश्चन करा है रात के समय आवासीय क्षेत्रों का जो शोर होता है अनुमानित कितना डेसिबल का एक मतलब होता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, पैंतालीस डेसिबल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में निम्नलिखित में से किसका तरंगदैर्ध्य सबसे कम होता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी गामा का हो जाएगा। गामा के तरंगदैर्ध्य जो होता है ना दस के पावर माइनस दस मीटर से दस के पावर माइनस सत्रह मीटर के बीच होता है। और गामा की बात करेंगे तो इसका भेदन क्षमता सबसे अधिक होता है। आयनन विभव की बात करेंगे तो सबसे कम इसी का होता है। आयनन विभव सबसे ज़्यादा अल्फा का होता है। आयन भेदन क्षमता सबसे ज़्यादा गामा का और आयनन विभव सबसे ज़्यादा अल्फा का हो जाएगा, ठीक है। तिरासी का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। जब आप निकालिएगा तो ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। समानांतर क्रम में तो वन बटा आर नहीं तो वन बटा आर बराबर वन बटा आर वन प्लस वन बटा are two plus one बटा आर थ्री, इस तरह से कीजिएगा, आराम से बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, चौरासी में करा आवर्त सारणी के वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर विद्युत ऋणात्मकता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक घटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि शराब का जो पीएच मान होता है कितना होता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, टू पॉइंट एट हो जाएगा। और दूध का जो होता है सिक्स पॉइंट फोर होता है कहीं कहीं, ऐसे याद रखिएगा। शराब का जो पीएच मान टू पॉइंट एट होता है और दूध का सिक्स पॉइंट फोर होता है। और सिक्स पॉइंट फाइव जो होता है किसका होता है, जल सॉरी लार का होता है ना, जल का तो सेवन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, करा है किसे राइट निम्न में से किस धातु का प्रमुख अयस्क है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मैग्नीशियम हो जाएगा। रक्त के कहेगा तो सेवन पॉइंट फोर, दूध का कहेगा तो सिक्स पॉइंट फोर, शराब का कहेगा तो टू पॉइंट एट, नींबू कहेगा तो टू पॉइंट टू, इस प्रकार से है और क्या रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो परमाणु क्रमांक बीस वाले परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कौन होगा? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, दो आठ आठ दो। परमाणु क्रमांक वाले का ये सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो इसका जो सही आंसर निम्न में से कौन ठोस स्नेह का उदाहरण है, तो इसका जो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ग्रेफाइट हो जाएगा। और ग्रेफाइट हो जाएगा, ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक होता है। निम्न विकल्पों यानी कि विकल्पों में किसका ज्वलन ताप सबसे कम है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, पेट्रोल का कम है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है निम्न में से कौन जड़ का उदाहरण नहीं है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आलू, आलू तना का उदाहरण है। नेक्स्ट की बात करेंगे तो टिक्का बोला है, टिक्का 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 रोग का संबंध किस फसल से, तो मूंगफली से हुआ। ये ऐसे भी कभी नहीं भूतलाएगा, देखिएगा एक टिक्का एक टिक्का, ये कौची का फिगर है, मूंगफली का। तो टिक्का रोग का भी कहेगा तो मूंगफली का। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि जीवाणु कोशिका में सूत्र कणिका की संख्या कितनी होती है। देखिए सूत्र कणिका के मतलब माइटोकॉन्ड्रिया होता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया कितनी होती है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया होता ही नहीं है, ठीक है। यानी कि जीवाणु में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता है, शून्य होता है। सूत्र कणिका माइटोकॉन्ड्रिया को ही कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा करा निम्न में से किस कोशिकाओं के द्वारा इंसुलिन का रिसाव होता है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बीटा कोशिका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन में करा कि मानव शरीर के सबसे लंबी अस्थि कौन है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, उरु अस्थि। उरु जो होता है ना, जांघ को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि निम्न में से कौन एक प्रकार का रेशेदार प्रोटीन का उदाहरण है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, केराटिन है ना, जो एक रेशेदार यानी कि क्या कह सकते हैं, रेशेदार प्रोटीन का उदाहरण है। और बात करेंगे कि जो ये कैरोटीन है, नाखून, बाल, दूध का रंग पीला, इसमें केरोटीन ही पाया जाता है। पत्ती का जो रंग पीला होता है कैरोटीन के कारण होता है, पत्ती का रंग हरा क्लोरोफिल के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में मैथ है, तो मैथ तो आइडियो के द्वारा करवा नहीं सकते, जब भी करेंगे तो वीडियो के द्वारा। और सर हम करवाए हुए हैं, अभी भी बीपीएससी का पढ़ा, दस क्वेश्चन पूछा था, सिंपल था, जो भी आराम से बन गया होगा, जो भी मेरा सुपर ट्वेंटी और जो भी मैथ का सेट करवाते हैं उससे फालतू कुछ नहीं पूछा है। और जो भी वो जीके भी बहुत अच्छा था, ग्रुपिंग डिस्कशन में जो हम करते हैं उससे फालतू कुछ भी नहीं था। तो दरोगा का भी हम लाइव वीडियो डिस्कशन करेंगे, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, उससे फालतू कुछ नहीं पूछने वाला है, ठीक है। छियानवे का जो सही आंसर हो जाएगा, छियानवे का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो संतानवे का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर संतानवे की कौन हो जाएगा? संतानवे का जो आंसर हो जाएगा कौन हो जाएगा, इसको निकालना पड़ेगा क्या? संतानवे का निकाल के देखिएगा ना, संतानवे का जो आंसर हो जाएगा निकाल के बताइएगा। निकाले ही नहीं, निकालेंगे तो, तो तुरंत हो जाएगा। तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। अंठानवे का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। एक बीस परसेंट लाभ, एक बीस परसेंट हानि, डायरेक्ट एक्स स्क्वायर बटा सौ की हानि होता है, यानी कि चार प्रतिशत के हमेशा कमी होता है। और निन्यानवे की बात करेंगे तो निन्यानवे का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। ये भी ये सब टोटल लोग बताया हुआ है, बताए हुए हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। सौ का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो इस तरह से नौवा वीडियो हो गया। यदि आप आठ वीडियो नहीं देखें तो उसको भी प्लेलिस्ट से जाके देखिए, ताकि आने वाला दरोगा जल्द ही आ रहा है, उसमें किसी तरह का दिक्कत ना हो, ठीक है। तो इसके साथ ही अपना वीडियो समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक थोड़ा सब्सक्राइब करा दीजिए।